So hello friends, how are you. देखिए आज मैं आपके लिए कुछ प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए synonyms के क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये जो क्वेश्चन है वो सी एस एल 2021 में आफ्टरनून शिफ्ट में आया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इनको सोल्व करते हैं। पहला जो हमारा क्वेश्चन है ब्रेस। देखिए ब्रेस मीन होता है, ब्रेस मीन्स होता है किसी अप्रिय स्थिति से निपटने के लिए तैयारी करना। ठीक है, किसी अप्रिय स्थिति से निपटने के लिए तैयारी करना। जैसे मैं एग्जाम्पल दूँ आपको कि पहले ज़माने में जो महल होते थे राजा महाराजाओं के, उनके चारों ओर किलेबंदी कर देते थे ताकि जो उनके ऊपर भारी आक्रमण हो या अप्रिय स्थिति उत्पन्न हो उनसे वो बच सके। ठीक है, तो फोर्टिफाई मीन्स होता है मजबूत करना, तो इसका जो आंसर होगा वो डी ही हो जाएगा, फोर्टिफाई। ठीक है, फोर्टिफाई भी मीन्स होता है कि किसी चीज़ को किलेबंद करना है या मजबूत करना है या भविष्य के लिए किसी अप्रिय स्थिति से बचने के लिए तैयारी करना। ठीक है, लेट गो मीन्स होता है किसी चीज़ को जाने देना। ठीक है, वीकन मीन्स होता है किसी चीज़ को कमज़ोर करना, और लूजन मीन्स होता है किसी चीज़ को ढीला करना। ठीक है, तो जो इसका जो आंसर होगा वो डी ऑप्शन फोर्टिफाई हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है सीवियरिटी। सीवियरिटी का हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन इसका आंसर होगा, कौन सा कौन सा ऑप्शन इसका synonyms होगा। तो देखिए सीवियरिटी मीन्स क्या होता है, इक्वालिटी ऑफ सीवियरिटी। ठीक है, मीन्स क्या होता है, गंभीरता की स्थिति को हम क्या बोलेंगे, सीवियरिटी। यानी कोई गंभीरता की स्थिति होगी किसी चीज़ किसी चीज़ की, किसी इश्यू की, किसी मुद्दे की, तो उसको हम बोलेंगे सेवरिटी। ठीक है, तो जो इसका जो आंसर होगा वो सीरियसनेस हो जाएगा। ठीक है, सीरियसनेस या सीवियरिटी बात एक ही है, तो इसका जो synonyms हो गया वो सी हो गया, सी ऑप्शन हो गया। एंग्विश मीन्स होता है कि किसी को किसी को पीड़ा है, किसी को दर्द है, ठीक है, और वो भी स्पेशली मानसिक रूप से पीड़ा है और दर्द के लिए हम एंग्विश वर्ड का यूज करते हैं। यानी किसी को मानसिक पीड़ा हो या मानसिक कोई सफरिंग हो तो उसके लिए हम एंग्विश का यूज करते हैं। एंग्विश मीन्स क्या होता है, मानसिक पीड़ा या दर्द। पेन भी, पेन मीन्स होता है दर्द होता है। ठीक है, सपोर्ट मीन्स किसी को सहायता करना, तो इसका जो आंसर होगा वो सी ऑप्शन सीरियसनेस हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है <clears throat> वो है इमर्ज। इमर्ज मीन्स होता है कि कि दिखाई देना, यानी प्रकट होना, अचानक दिखाई देना, तो इसका जो synonyms होगा वो अपीयर हो जाएगा। ठीक है, अपीयर हो जाएगा इसका आंसर। <clears throat> अपीयर मीन्स भी होना दिखाई देना, प्रतीत होना। मिंगल मीन्स होता है किसी का मिश्रण होना। ठीक है, जैसे काफ़ी चीज़ों को हम मिला देते तो क्या हो जाती है, मिंगल हो जाती है। ठीक है, विद होल्ड मीन्स होता है रोक के रखना, <clears throat> जैसे परमिशन वगैरह को रोक के रखना, नहीं देना को विद होल्ड, तो उसका अर्थ क्या होता है, विद होल्ड होता है। लीव मीन्स होता है जाने देना। <clears throat> ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा वो अपीयर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है वरी, ठीक है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो रे है, रे सॉरी, इसके अंदर डब्ल्यू क्या है, साइलेंट है, तो इसका जो उच्चारण होगा वो रे होगा, ठीक है। डब्ल्यू क्या है इसमें साइलेंट है, तो इसका उच्चारण क्या है, रे, ठीक है। अब रे मीन्स क्या होता है, रे रे मीन्स होता है क्रूक्ड होता है, क्रूक्ड मीन्स टेढ़ा मेढ़ा, ठीक है। तो रे मीन्स भी होगा टेढ़ा मेढ़ा, ठीक है। स्ट्रेट मीन्स होता है सीधा, फोर्थ राइट मीन्स होता है स्पष्ट क्लियर किसी चीज़ को। फ्रैंक भी होता है कि अपने विचार या भावना को स्पष्ट रूप से व्यक्त करना। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा वो सी डी ऑप्शन क्रूक्ड हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है मेलिग्नेंट। मेलिग्नेंट मीन्स होता है घातक, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं कि यार ब्रेन ट्यूमर इज मेलिग्नेंट, तो ब्रेन ट्यूमर होता है वो काफ़ी घातक होता है, मतलब उसके अंदर बचना बहुत मुश्किल होता है। तो मेलिग्नेंट मीन्स होता है घातक, ठीक है, काफ़ी जहरीला। तो इसका जो Synonyms होगा वो वीसीएस हो जाएगा। वीसीएस भी मीन्स होता है घातक, बहुत ही जहरीला, ठीक है। बेनिफिशियल मीन्स होता है लाभदायक। हेल्थी मीन्स जो स्वास्थ्य स्वास्थ्यवर्धक हो, अच्छा जिसका स्वास्थ्य हो उसको हम हेल्थी बोलेंगे। लविंग मीन्स होता है बहुत ज़्यादा केयरिंग हो। तो इसका जो आंसर होगा वो ए ऑप्शन वीसीएस हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है कॉम्प्लाई। कॉम्प्लाई मीन्स होता है कि किसी के अनुरोध या आज्ञा, किसी के अनुरोध या आज्ञा को स्वीकार करना या किसी के अनुरोध या आज्ञा की पालना करना, ठीक है। तो मीन्स इसका जो Synonyms होगा वो ओबे हो जाएगा। ओबे मीन्स भी होता है किसी की आज्ञा का पालन करना, ठीक है। जैसे हम हमेशा अपने जो पेरेंट्स होते हैं उनकी जो भी हमें आदेश देते हैं उनको हम ओबे करते हैं, उनको हम कॉम्प्लाई करते हैं। एक चीज़ याद रखिए, कॉम्प्लाई के साथ हमेशा विद प्रीपोजिशन का यूज होता है, काफ़ी बार एग्जाम में आया हुआ है। तो कॉम्प्लाई के बाद हमेशा विद प्रीपोजिशन का यूज होगा। एडोर मीन्स होता है कि सम्मान करना, किसी का आदर करना। डिक्लाइन मीन्स होता है अस्वीकार करना, और डिनाई मीन्स भी होता है इनकार कर देना। तो इसका जो आंसर होगा वो ए ऑप्शन ओबे हो जाएगा फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है डीअर्थ। डीअर्थ मीन्स होता है कमी या अभाव, किसी चीज़ की हमें अगर कमी हो जाए तो वहाँ पर हम क्या बोलेंगे, डीअर्थ वर्ड का यूज करेंगे। तो इसका Synonyms होगा शॉर्टेज हो जाएगा, ठीक है। अब डेथ मीन्स होता है मृत्यु, लीकेज मीन्स होता है कि किसी चीज़ का रिसाव होना, ठीक है। वीकनेस मीन्स होता है कमजोरी। तो इसका जो आंसर होगा, इसका जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन शॉर्टेज। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो इन इनक्रोच होता है, ठीक है। इनक्रोच, इनक्रोच होता है, इंक्रोचमेंट होता है कि बिना किसी की अनुमति के किसी चीज़ में प्रवेश करना, ठीक है। सपोज कीजिए कोई ऐसा क्षेत्र है जो प्रोहिबिटेड है, जिसमें मना है, उसके अंदर जाना मना है, और हम उसमें घुस जाएं फिर भी, तो हम वो क्या कर रहे हैं, इंक्रोच कर रहे हैं, ठीक है, इंक्रोचमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो इंट्रूड भी मीन्स होता है घुसपैठ करना बिना अनुमति के किसी चीज़ में। तो इसका जो आंसर होगा वो सी ऑप्शन हो जाएगा।
ठीक है। डिसरिगार्ड मीन्स होता है असम्मान करना, किसी का तिरस्कार करना। इग्नोर मीन्स होता है किसी की उपेक्षा करना। फॉरगेट मीन्स होता है भूल जाना किसी चीज़ को। तो इसका जो आंसर होगा वो सी ऑप्शन इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है डिस्पिकेबल। डिस्पिकेबल मीन्स क्या होता है कि कोई चीज़ अगर निंदनीय हो, ठीक है, तिरस्कार योग्य हो, तो उसके किस तो उसके लिए हम डिस्पिकेबल वर्ड का यूज करेंगे, ठीक है। डिस्पिकेबल क्या है, एडजेक्टिव है, इसको याद रखिएगा। तो डिस्पिकेबल मीन्स हो गया निंदनीय या तिरस्कार योग्य। इसका जो synonyms होगा वो कंटेम्प्टेबल हो जाएगा। कंटेम्प्टेबल भी मीन्स होता है किसी का तिरस्कार करना, अपमान करना, और डिस्पिकेबल भी मीन्स होता है किसी का तिरस्कार करना, अपमान करना, ठीक है। कमांडेबल मीन्स होता है किसी की सराहना करना, प्रशंसा करना, तो इसका ANTONYMS हो जाएगा ये। लाउडेबल मीन्स होता है सराहनीय, और डिजायरेबल मीन्स होता है वांछनीय, ठीक है, वांछनीय, ऐच्छिक। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है फॉरबिड। फॉरबिड मीन्स होता है किसी चीज़ को रोकना, मना करना, किसी किसी को किसी को कुछ काम करने से मना करना, रोकना। तो इसका जो synonyms हो जा होगा वो प्रोहिबिट हो जाएगा। प्रोहिबिट मीन्स होता है रोकना, ठीक है। क्लोज मीन्स बंद कर देना। एड्यू मीन्स होता है किसी को थैंक यू बोलना, ठीक है। इनकरेज मीन्स होता है किसी को प्रोत्साहित करना किसी काम करने के लिए। तो इसका जो आंसर होगा वो बी ऑप्शन प्रोहिबिट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है सेलिएंट। सेलिएंट मीन्स होता है कि जो आसानी से जो चीज़ दिखाई दे, आसानी से इसे हम नोटिस कर सकें। तो इसका जो आंस-, इसका जो आंसर होगा, इसका जो synonyms होगा वो नोटिसेबल हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है एपेथेटिक। एपेथेटिक एपेथेटिक मीन्स होता है कि जो काफ़ी, हाँ, ऐसा व्यक्ति जो काफ़ी उदासीन हो, यानी उसको ये फ़र्क नहीं पड़ता है कि उसको सुख है कि दुख है, ना तो उसको सुख में सुख की अनुभूति होती है, ना उसके दुख में दुख की अनुभूति होती है, वो हमेशा एक सी कंडीशन में रहता है। ऐसा व्यक्ति कैसा होता है, एपेथेटिक होता है। तो इसका जो synonyms होगा वो डी ऑप्शन इनडिफरेंट हो जाएगा। इनडिफरेंट भी होता है, उदासीन होता है, ठीक है। इररिलेवेंट मीन्स होता है कि अनइम्पोर्टेंट, जो चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, तो उसको हम इररिलेवेंट बोलेंगे। इरेगुलर मीन्स होता है अनियमित, जो नियमित नहीं है, जो डेली काम पे नहीं जाता है या फिर जो भी डेली के रूटीन कार्य नहीं करता है वो इरेगुलर होता है, मीन्स अनियमित हो गया। इंस्टेंटेनियसली मीन्स हो गया कि तुरंत, इमीडिएटली, बिना विलंब किए, ठीक है। इसका जो आंसर होगा सो वो डी ऑप्शन इनडिफरेंट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स।